हेलो दोस्तों वेलकम टो एंजिनेरिंग डॉर्डिंग दिस इस अबाउट मी यूर एजुकेटर अंकित पराते दोस्तों आज हम क्यूसी टू का लेक्चर फोर लिग के आए है आपके लिए जिसमें हम देखने वाले यूनिट फोर एस्टिमेट ऑफ वाटर सप्लाई एंड स से आने वाले को जो इंपोर्टेंस एमसी क्यूज और इसके साथ ही हमने एस्टिडी टू स्टील पी एची के वी लेक्चर आपके लिए प्रोइड करा चुके है जो की बेस्ट है आरजबी के लेटेस एक्जाम पेटर्न पर यह आपने वह अभी तक नहीं देखे तो हमारी प्लेश में जाकर देख लीजे और इस वीडियो के आई बटन में भी आपको मिल जाएंगे तो चलिए सुरू करते हैं लेते हैं आज का पहला कुश्चन दे यूनिट ऑफ पैमेंट फॉर डब्लू सी डब्लू सी के लिए डब्लू सी की जो पैमेंट है वह हम लोग कैसे कर और यह आपको पुछा जाएं लो लेवल फ्रसिंग सेशन तो इसकी कितनी ली जाती है पंद्रा लिटर स्लोप आफ आउटलेट ऑफ पी ट्रेब बिलो दी होरिजेंटल इस केप्ट तो जो पी ट्रेब का आउटलेट है उसका स्लोप कितना रखा जाता है उसके पहले हम लो आप यह देख रहे है यह वाटर सीर कहलाती है जिसका काम है जो बैड इसमेल से उन्हें घहरों तक आने ऐसे रोकना यह वाटर सीर हमें सब मेंटेन रहनी चाहिए तो दोस्तों आते कोश्चन पर कोश्चन का जो आंसर है जो स्लोप ऑफ आउटलेट ऑफ पी ट्रेब कितना होता है 14 डिग्री का नेक्स्ट कूश्चन लेते हैं Size Capacity & Material need to be specified for गोस्तों जितने भी टाइब के वाल है कौश्च है तो इनके लिए जो साइज है वह specified रहता है पहले से ही Capacity and Material हो प्याइब भी specified रहता है तो इसका जो आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा All of the abo नेक्स्क्षिन लेते हैं देट्रेब विच इस प्रोवाइड़ तू डिसकनेक्ट दी हाउस रेन फ्रॉम श्ट्रीट सिवर इस कॉल जोस्तो जो भी सिवरे सिस्टम है उसमें अलग-अलग टाप के सिवर होते हैं इस सब के अलग-अलग काम होते हैं जो की स्टार्ट होता है घर के सिवरे सिस्टम से ओके तो उसमें क्या होता है की घरों के जो सिवरे सिस्टम है हाउस ट्रेन को स्ट्रीट जो सीवर है उनसे अलग रखने के लिए हम लोग किस ट्रेप के ट्रेप का यूज करते है तो वो है मास्टर ट्रेप, इंटरसेटिंग ट्रेप या इंटरसेप्शन में हो तो दोस्ते ये तीनों एक ही है तो इस कांसर हो जाएगा और अब दी एबो, दे यूनिट ऑफ पैमेंट फॉर फ्लसिंग टैंक, फ्लसिंग टैंक की जो यूनिट ऑफ पैमेंट है हम लोग इसकी पैमेंट कैसे करते हैं तो वो करते हैं हम लोग नंबर के कोडिंग, एंटी साइफन पाइप इस कनेक्टेड टू, एंटी साइफन तो घरों के अंदर bad smell आ जाएगी, तो इसे बचने के लिए हम लोग anti-siphon pipe use करते हैं, तो इसे कहां जोड़ा जाता है, anti-siphon pipe is connected to top of p-trip, okay, top of p-trip wc से इसे connect किया जाता है, what is the diameter of flushing pipe, जो flushing pipe है, इसका जो diameter generally कितना होता है, तो होता है 32 mm, the capacity of septic tank for 100 user will be roughly, 100 user के लिए capacity of flushing tank roughly कितना होता है, तो दूस्तों जो capacity of flushing tank रहती है, यह कुछ depend करती है, septic tank के detention time पर, cleaning period पर, and number of users पर, उनके लिए जो capacity, capacity of liquid capacity जो लेते हैं, हम लोग per head, इन सब पर हो depend करता है क्या capacity of septic tank, तो इन्होंने यहाँ पर roughly पूछा है, 100 user के लिए हम लोग capacity of septic tank कितना लेते हैं, तो इसका answer है, B, 7 to 8 cubic meter, the unit of payment for pipe, pipe की payment कैसे करते हैं, हम लोग किसे साब से करते हैं, तो दोस्तों यह करते हैं, हम लोग per meter के साब से, तो इसका answer हो जाएगा, second per meter, what is the minimum diameter of pipe used for drainage of waste water, waste water के लिए हम लोग minimum diameter of pipe कितना लग यूज़ कर सकते हैं, तो वो है 75 mm, यह mm में हैं आपर, the value of A, of Indian type WC, so in the given figure, दोस्तों यह Indian type WC है, और यहाँ पर यह तीन चीज़ आपको दीख रही है, A, B and C, तो यह कई बार exam में आ जाते हैं, और इनके लिए अलग-अलग question बना कर A, B, C की value पूछता है, जैसे कि यहाँ पर A की पूछा हुआ है, तो दोस्तों, A जो है यहाँ यहाँ पर, वो है 30 cm, और मैंने यहाँ आपर बाकी होगा भी दे दिया है, B, यह है 45 cm, और C, यह है 50 cm, तो जैसे भी question आए, अब यहाँ जरू देखना कि A पूछा है, B या C पूछा है, उससाब से इसका answer आप टिक करके आएगा, The unit of payment for different type of wall is, different type of wall के लिए, जो unit of payment है, वो कैसे होती है, तो wall की जो payment है, हम लोग करते है, नंबर के according, What is the ratio of cement to be used to plaster the drain at the bottom of the chamber, Bottom of the chamber में जो plaster करते हैं हम लोग, उसका ratio कितना रखते हैं, तो वो रखते हैं, one ratio two, What is the number of coat of paint required for the main hole cover, ओके, जो paint की जाती है, वो होता है, दो code स्वारी, जो paint की जाएगी, number of code उसमें कितना जाएगी, दो, ठीक है, इसका answer हो जाएगा, second वाला दो, Thank you दोस्ते, इस वीडियो को लास तक देखने लिए, प्लिस दोस्तों को share कर दीजे, Thank you.